गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम लेसन नंबर टू उसका करने वाले हैं स्वाध्याय। स्वाध्याय का पहला प्रश्न है, प्रश्नों के उत्तर दीजिए। उसमें फर्स्ट, चिड़िया खुशी के गीत कब गाती है? तो उसका आंसर, बहुत सवेरे चिड़िया खुशी के गीत गाती है। सेकंड, सुबह होने पर प्रकृति में कैसा बदलाव आता है? आंसर, सुबह होने पर आकाश में तारे छिप जाते हैं, अंधेरा दूर हो जाता है, पूर्व दिशा से सूर्य निकलता है, पंछी चहचहाने लगते हैं, कलियाँ खिल जाती है, फूलों की सुगंध हवा में फैलने लगती है। इस प्रकार प्रकृति जाग उठती है, वातावरण में ताजगी आ जाती है। थर्ड, पृथ्वी पर हरियाली कब छा जाती है? आंसर, वर्षा ऋतु में बारिश होती है, वीरान पड़ी धरती पर घास उग जाती है, पेड़ों को नया जीवन मिलता है। इस प्रकार वर्षा ऋतु में पृथ्वी पर हरियाली छा जाती है। फोर्थ, हरियाली कहाँ कहाँ दिखाई देती है? तो उसका आंसर, मैदानों में, वन बागों में, पर्वत पर, खेतों में, इस प्रकार हर जगह पर हरियाली दिखाई देती है। क्वेश्चन सेकेंड, निम्नलिखित काव्य पंक्तियों का भावार्थ लिखिए। फर्स्ट, कलियाँ दरवाजे खोल खोल जब दुनिया पर मुस्काती है। उसका भावार्थ, सुबह होने पर कलियाँ भी जैसे नींद से जाग उठती है, उनकी बंद पंखुड़ियाँ खुलने लगती है, वे मानो सोने वालों पर मुस्कुराती है और कहती है कि हमारी तरह तुम भी हंसो मुस्काओ, आलस और उदासी को दूर भगाकर काम में लग जाओ। सेकंड, जब छम छम बूंदें गिरती है, बिजली चमचम कर जाती है। उसका भावार्थ देखते हैं। वर्षा ऋतु में बादल बरसने लगते हैं, तब पानी की बूंदें छम छम की आवाज़ करती है। ऐसा लगता है जैसे मैं नृत्य कर रही हूँ। उस समय बिजली चमकती है, ऐसा लगता है जैसे बूंदों का नृत्य देखकर आकाश का चेहरा खुशी से चमक उठा है। क्वेश्चन थर्ड, उदाहरण के अनुसार निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द कोष्टक में से ढूंढकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। फर्स्ट, सुबह तो प्रातःकाल। वाक्य, प्रातःकाल देवालय में पूजा होती है। खुशी, आनंद। तो वाक्य, आज स्कूल में बड़ा आनंद आया। खुशबू, सुगंध। फूलों की सुगंध अच्छी होती है। बहुत ज़्यादा, आज गर्मी ज़्यादा है। मुस्काना, हंसना। वाक्य, जोकर को देखकर हंसना आता है। क्वेश्चन फोर, इस यात्रियों को शब्दकोश के क्रम के आधार पर अपने अपने डिब्बे में बिठाइए। तो इसमें फर्स्ट उठकर, सेकंड कलिया, थर्ड चांद, फोर्थ मुस्कान और फिफ्थ मैदान।